Hello Friends, Hero Motocop 12 महीने का चाहर, ये 12 महीने में Hero Motocop ने क्या किया, सिर्फ 0.5% का appreciation, और Nifty के साथ compare करेंगे पहले, तो Nifty में 42% की बढ़त, परसंट आप यहाँ पर देख सकते हैं, 42, और इसमें 2.42% की increase, यहाँ पर high बनाने के बाद काफी नीचे चला गया, और फिर तेजी से उपर नहीं आ पाया है, दूसरी एक बात देखें कि यहाँ पर volumes की candle बड़े अच्छे दिख रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक, July से लेकर, February तक, फिर थोड़े reduce हो गया है, June तक, June end तक, लेकिन अभी पिछले थोड़े समय में काफी down है volumes, देखिए यह हम 3 मेन 31st, 31 June लेंगे, तो देखिए, 1 July 2020 से 30 June तक, 13 lakh shares की delivery ट्रेडिंग होती थी, per day, जो भी हो गई है, पौने 5 lakh shares, अप्रोक्सिमेट 5 lakh shares, याने कि आधे से भी ज्यादा कम ट्रेडिंग वोल्यूम हो गया, और delivery अच्छी है, 3.72 lakh shares की हुआ करती थी, उसमें अप्रोक्सिमेट 25-30 की कम्याई है, 2.28 lakh shares, तो ट्रेडिंग वोल्यूम always plays a very important part in judging its performance on the stock market, तो अभी हम यहाँ पे आते हैं, 6 महिने के चार्ट पे, यह पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि 2810 का जो support level है, वो crucial support है, तो 2810 पे, अगर उसके आजू-बाजू में हम एक line draw करे है, 2812, तो देखे, यहाँ पर बार-बार इसने support लिया, और अभी वो ही जगह पर prices आके रूपी है, यह 3 महने का चार्ट देखे, तो यह 2812 पर line draw की गई है, पिछले 2 महने से यह भाव नहीं आया है, अभी यहाँ पर consultation अच्छा हो और फिर भी नीचे आना चालू किया, मुझे यह लगता है, यह prices और भी नीचे जाएगी, thank you